ThePrint के YouTube channel को सब्सक्राइब करें और ताज़ा अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।
पंजाब की राजनीति में उस वक्त एक नई डिबेट शुरू हो गई जब वहाँ के पॉलिटिकल आउटफिट शिरोमणि अकाली दल ने अपने अलायंस पार्टनर बहुजन समाज पार्टी को दो सीटें सीट शेयरिंग फार्मूला के तहत दे दी। और जो डिबेट है वो congress के एम पी रवनीत सिंह बिट्टू के एक बयान से शुरू हो गई, जहां पर उन्होंने अकाली दल की आलोचना करते हुए कहा कि उन्होंने सिख समुदाय की जो दो पायस जो सीट थी वो बहुजन समाज पार्टी को दे दी, जो कि एक दलित पॉलिटिकल आउटफिट है। और जो ये दो सीटें हैं जिनका जिक्र किया जा रहा है वो है आनंदपुर साहिब और चमकौर साहिब। आनंदपुर साहिब वो जगह है जहां पर गुरु तेग बहादुर सिंह और गुरु गोबिंद सिंह रहे हैं, और चमकौर साहिब वो जगह है जहां पर गुरु गोबिंद सिंह ने मुगलों के खिलाफ लड़ाई की। उसके बाद जो है अकाली दल और बसपा के नेताओं ने इसे एंटी दलित स्टेटमेंट कहा, इसकी आलोचना की। उसके बाद पंद्रह तारीख को इन दोनों पार्टीज़ के जो हैं नेताओं का एक दल पंजाब के शेड्यूल्ड कास्ट कमीशन के पास गया और शिकायत दर्ज कराई, जिसके बाद अट्ठाईस जून को रवनीत सिंह बिट्टू ने अपनी एक रिटर्न स्टेटमेंट में जो उन्होंने कमीशन को दी, उन्होंने एक अनकंडीशनल अपोलॉजी जो है मांगी है। लेकिन जो पूरा मसला है ये सिख सोसाइटी के भीतर जो एक फैले कास्टिज्म को जो है एकदम सरफेस पे और एकदम सामने लेकर आ जाता है। पंजाब के दलित एक्टिविस्ट और एडवोकेट डॉक्टर एस एल विरदी इस पूरे मसले पर ThePrint को बताते हैं कि वर्णा सिस्टम जो है वो क्लियरली बताता है कि कौन अपवित्र है और कौन पवित्र है। और जिस तरह से पंजाब में अभी दलित पॉलिटिक्स का राइज हो रहा है, उससे जट सिख्स के बीच में जो डिस्कम्फर्ट पैदा हुआ है, रवनीत सिंह बिट्टू का बयान उसी डिस्कम्फर्ट को उजागर करता है। वो ये भी कहते हैं कि पंजाब में दलितों की जो पॉपुलेशन है वो अराउंड बत्तीस परसेंट है, लेकिन उसके बावजूद जो है उन्हें पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन अपने नंबर्स के हिसाब से नहीं मिला है, भले ही वो चाहे चीफ मिनिस्टर का ऑफिस रहा हो, फिर चाहे कैबिनेट सेक्रेटेरिएट की बात रही हो। दूसरी तरफ पंजाब यूनिवर्सिटी में पॉलिटिकल साइंस पढ़ाने वाले प्रोफेसर आशुतोष सिंह ने जो है प्रिंट को बताया कि सिंघू और टिकरी पर चल रहे जो ये पूरे आंदोलन में जो किसान बैठे हैं वो उन बॉर्डर्स पर किसान हैं, लेकिन जैसे ही वो गांव में वापस लौटते हैं तो जो कास्ट का डिवाइड है जट सिख और दलित सिख का, वो क्लियरली विजिबल है। और वो ये भी कहते हैं कि पंजाब में जो ज़मीनें हैं वो जट सिख्स के पास हैं, तो पंजाब का जो पॉलिटिकल और रिलीजियस डिस्कोर्स है वो उसमें डोमिनेट करते हैं। उसके बाद वो आगे ये भी जोड़ते हैं कि जो रवनीत सिंह बिट्टू का बयान है वो एक आइसोलेटेड रिमार्क नहीं है, उसे इस तरह से देखा जाना चाहिए कि वो अपनी कम्युनिटी का लीडर बनकर उभरने की भी कोशिश कर रहे हैं। रवनीत सिंह बिट्टू का बयान उस वक्त आया है जब पंजाब में सारी पॉलिटिकल पार्टीज जो विधानसभा चुनाव आने वाले हैं उससे पहले दलित वोट बैंक को खुश करने में लगी हुई हैं। फिर चाहे भाजपा पार्टी हो जिसने ये कहा कि हम जो सी एम पोस्ट है वो किसी दलित कैंडिडेट को दे देंगे, या फिर अकालीज हो जिन्होंने कहा है कि वो एक दलित कैंडिडेट को डिप्टी सी एम बना देंगे या फिर उनका bsp के साथ गठबंधन करना भी। इस मसले पर जे एन यू के जो सोशियोलॉजी के एक प्रोफेसर हैं सुरेंद्र सिंह, उनका कहना है कि जो दलित सिख हैं वो खेतीहर मजदूर हैं और ज़मीन पर जो मालिकाना हक है वो जट सिख्स का है, इसलिए जाहिर है कि जो डोमिनेंस है वो जट सिख्स का है। इसके साथ साथ वो ये भी कहते हैं कि दोनों ही कम्युनिटीज़ के बीच में जो रोटी बेटी का रिश्ता होता है वो नहीं है। उनका कहना है कि पंजाब में दूसरे राज्यों की तुलना में जैसे यू पी, बिहार, राजस्थान या हरियाणा की तरह दलितों के साथ एट्रोसिटीज़ उस तरह खुलकर नहीं आती होंगी, लेकिन जो डिस्क्रिमिनेशन है जो जो सरफेस के नीचे रहता है वो बरकरार है। हो सकता है कि उन्हें गुरुद्वारों में एंट्री मिल जाती हो, लेकिन ये भी हो सकता है कि कई जगह उन्हें प्रसाद बनाने में शामिल ना किया जाए। प्रोफेसर सुरेंद्र कहते हैं कि टोकनिज्म के लिए हेड ग्रंथी जो है दलित सिख को बनाया जाता है, लेकिन ये लार्जली जो है सिंबॉलिक रहता है। इस मसले पर हमने एक दलित एक्टिविस्ट और P H D scholar Punjab university के गुरदीप से भी बात की। गुरदीप खुद एक दलित कम्युनिटी से आते हैं और उन्होंने इस पूरे मसले पर ये राय दी कि जो सिखिज़्म है वो इस बात पर यकीन रखता है कि उस धर्म में जाति की कोई जगह नहीं है, लेकिन गुरदीप का ये कहना है कि एक जो स्मॉल पोर्शन है, बहुत ही छोटी संख्या में वो लोग हैं जो ये बात अपनी असल मायने में समझते हैं, लेकिन जो एक लार्ज पॉपुलेशन है वो हिंदुत्व के कास्ट बेस्ड मॉडल को ही फॉलो करती हैं, यानी वो जाति में विश्वास रखते हैं और जातिवाद में भी विश्वास रखते हैं। अगर दो हज़ार ग्यारह की जनगणना की बात करें तो उसके लिहाज से पंजाब में लगभग बत्तीस परसेंट जो है दलित पॉपुलेशन है, जो पूरे देश में किसी भी राज्य से सबसे ज़्यादा है। लेकिन जो ये बत्तीस परसेंट पॉपुलेशन है वो एकजुट नहीं है, लामबंद नहीं है, वो वो रिलीजियस, कास्ट और पॉलिटिकल तरीके से डिवाइडेड है। बत्तीस पॉपुलेशन में उनतालीस जो है कम्युनिटीज़ हैं जो शेड्यूल्ड कास्ट के अंदर जो है रिकॉग्नाइज़ की गई हैं। अगर हम उदाहरण के तौर पर लें तो रामदासियाज रामदासियाज जो हैं पहले हिंदू वर्णा सिस्टम में सबसे लोअर कास्ट समझे जाते थे, उसके बाद वो सिखिज़्म में कन्वर्ट हो गए और फिलहाल वो सिखिज़्म जो एस्टैब्लिशमेंट है, जो सिख एस्टैब्लिशमेंट है उसका एक पार्ट है। लेकिन छोटा सा पोर्शन अभी भी रामदासियाज का है जो हिंदुइज्म में यकीन रखता है। और bsp के जो फाउंडर थे कांशी राम, वो खुद एक रामदासिया सिख थे। जो ये जो कम्युनिटी है, जो दोआबा रीजन है पंजाब का, उसमें पॉलिटिकली बहुत ही प्रभावशाली है और जो bsp का स्ट्रॉन्ग होल्ड भी है। इसके बाद जो एक और प्रभावशाली जो सब कास्ट है वो रविदासियाज की हैं। ये जो सिखिज़्म है उससे टूट कर अलग हो गए थे और रविदास पंथ को फॉलो करते हैं। एक तरह से गुरु ग्रंथ साहिब को भी मानते हैं, अंबेडकर को भी मानते हैं और अपने गुरु रविदास को भी मानते हैं। इसके अलावा जो एक इसी कम्युनिटी का जो हिस्सा था वो माइग्रेट करके अर्बन पॉकेट्स में चला गया, वो अब वाल्मीकिज़ कहलाते हैं, जो पूरी दलित पॉपुलेशन का ग्यारह पॉइंट दो परसेंट हिस्सा है और शहरों में जो है इन्फ्लुएंशियल वोट बैंक बिल्कुल माना जाता है।
फिर जो आते हैं वो मजहबी सिख होते हैं। मजहबी सिख मालवा रीजन में पाए जाते हैं। प्रोफेसर आशुतोष कहते हैं कि अगर हम वोटिंग पैटर्न पर देखें तो जो मजहबी सिख हैं, राय सिख हैं और जो रामदासियाज हैं, वो ज़्यादातर लोग congress या फिर अकालीज और या फिर कम्युनिस्ट को वोट करते हैं। जो शहरी जगहों पर वाल्मीकिज़ हैं वो या तो congress को वोट करते हैं या फिर वो अकालीज की तरफ जाते हैं। उनका कहना है कि जब तक जाति का बहुत बड़ा कॉन्फ्लिक्ट नहीं हो जाता है, एक हाइपर कॉन्फ्लिक्ट की सिचुएशन नहीं बन जाती है, तब तक पंजाब में जो दलित पॉपुलेशन है वो मायावती की तरफ इस तरह वोट नहीं डाल सकती जिस तरह वो बाकी पार्टीज़ को वोट करती है। तो एक तरीके से या तो अकालीज में जाते हैं या congress में जाते हैं। अगर हम जट सिख डोमिनेंस की बात करें तो दो हज़ार ग्यारह के सेंसस के हिसाब से जट सिख जो कम्युनिटी है वो एक लार्जेस्ट सिंगल कास्ट ग्रुप है जिसकी पॉपुलेशन लगभग बीस प्रतिशत है। और जो उन्नीस सौ सतहत्तर जो साल था उसके बाद से पंजाब में एक भी नॉन जट सिख सी एम नहीं हुआ है। पंजाब यूनिवर्सिटी के ही सोशियोलॉजिस्ट डॉक्टर पी एस जज कहते हैं कि जट सिख्स का जो रिप्रेजेंटेशन है वो किसी भी पार्टी में, चाहे congress हो, चाहे अकालीज हो, चाहे फिर bjp भी हो, वहाँ रिप्रेजेंटेशन उनका अच्छा खासा है। वो ये कहते हैं कि जो दलित्स हैं वो कास्ट और रिलीजन और फिर पॉलिटिकल मैटर्स में डिवाइडेड हैं, लेकिन जो जट सिख हैं वो भले ही पॉलिटिकली डिवाइडेड हो लेकिन वो यूनिफॉर्मली जो है डिवाइडेड नहीं है और यही बात उनके डोमिनेंस को जो है बढ़ाती है। लेकिन डॉक्टर पी एस जज का ये भी कहना है कि फार्मर्स प्रोटेस्ट के बाद से जो पॉलिटिकल इक्वेशन है दोनों कम्युनिटीज़ की भी या फिर आपस आपसी पार्टीज़ की भी, वो बदल चुकी है। फार्मर्स प्रोटेस्ट की वजह से पंजाब में चाहे congress हो या चाहे अकाली, दोनों की ही पॉलिटिकल लेजिटिमेसी है वो लड़खड़ा रही है। वहाँ पर बड़ा एक ह्यूज वैक्यूम क्रिएट हो चुका है और यही वजह है कि अचानक से सभी पार्टीज़ ने अपना जो पॉलिटिकल डिस्कोर्स है वो जट सिख्स की बजाय वो दलित सिखों पर फोकस कर दिया है। प्रोफेसर आशुतोष जो बीस सालों से पंजाब की राजनीति को कायदे से ऑब्जर्व कर रहे हैं, वो कहते हैं कि अब जो कास्ट है, जो जाति है, वो एक पॉलिटिकल कैटेगरी बन गई है। ये सिर्फ जो है जातीय सिस्टम, वर्ण व्यवस्था का हिस्सा नहीं बल्कि एक राजनीतिक जो है क्लास और कैटेगरी बन गई है। तो लोग पूछते हैं कि भाई आपके आदमी कितने थे, और उन आदमियों के नंबर के हिसाब से ही जो है पूरा डिस्कोर्स सेट किया जाता है। लेकिन वो ये भी कहते हैं कि फ़िलहाल congress को भी जो दलित समुदाय है उसके लिए चेहरे ढूंढने पड़ेंगे। लेकिन वो आखिरी में ये भी कहते हैं कि रवनीत सिंह बिट्टू की जो स्टेटमेंट है वो एक तरह से सिख समुदाय के सेंटिमेंट्स को भी रिफ्लेक्ट करती है, लेकिन एक इसमें एक और एंगल भी है कि वो खुद की उनकी जो कैप्टन है उनसे राइवलरी का हिस्सा भी हो सकता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो ThePrint को आप सब्सक्राइब करिए, ये वाला वीडियो शेयर करिए और ऐसे ही पॉलिटिकल एनालिसिस के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं ज्योति यादव, ThePrint.